किसी चीज़ लिए बहुत ज्यादा एक्साइटर हो जाओना कोई ना कोई प्रॉब्लम होई जाती है मैंने रिसेंटली ओडर किया यह नियल एक्सेंशन किट फ्रॉम फ्रॉम पॉलिजल नियल एक्सेंशन इस तरीकी का होता है जिसमें आपको एक ट्यूब के मदद से नियल करना होता है और बहुत प्यारा सा नियल फॉम हो जाता है तो चलिए देखते हैं कि मुझे क्या रिसेव हुआ अपने ओडर में और क्या प्रॉब्लम होई तो सबसे पहले तो जो मुझे मिला यह मिनी यूवी एलेडी लैंप तो यह जो नियल एक्सेंशन होता है यह ऐसे ही यह एक्सेंशन करना है और आममें मिलता है यह नेएल फॉम जिससे हम नेईल को शेप करेंगे यह फाइलर मिला है और यह टूल मिला है जिसमें स्पैचिल यह और नेल ब्रश भी है साथ ही यह यह बताथ अच्छा था लेकिन इस ओर में मिसिंग था slip solution slip solution की मदद से ही हम poly gel को shape करते हैं nail की shape बनाते हैं वरना वो बहुत sticky हो जाता है मैं बहुत curious ही है जानने के लिए कि यह सच में work करता है कि नहीं तो फिर मैंने substitute हो ना internet पे मुझे पता चला कि acetone होता है that works in the same way as slip solution और acetone मेरे पास थाने तो आपके बनाते हैं तो I had to substitute that is sanitizer to sanitizer की मदद से मैं नेल बिल करने की कोशिश की poly gel से nail बिल करके उसे form पे अपलाई किया मैं और अब मैं उसे पने nail पे लगा रही हूं और काईस यह नहीं सिर्फ एक experiment है मैं सिर्फ चेक करना चाहती थी या मैं slip solution अलग से मंगा हूं या नहीं मंगा हूं या काम करेगा की नहीं तो मैंने डिसाइड किया कि एक पर sanitizer से ट्राय करके देखते हैं अगर यह काम कर दिया तो इसमें और investment करने का कोई मतलब भी बनता है and to my surprise it worked really well first time में जो मैंने ट्राय किया यह nail काफी अच्छे से बिल्ड हो गया and it was sticking really nice to my nail but जो टॉप पार्ट था वो मैंने बहुत पतला बिल्ड किया था तो मैंने थोड़ा और sanitizer और poly gel लिया और उससे नेल के उपर फिर से एक और layer create कर दी ताकि जो nail edge है, free edge है जो वो अच्छे से create हो जाए तो इसे apply करके मैंने फिर से secure कर दिया and यह uneven तो था लेकिन मुझे पता है मैंने यह सिर्फ एक test के लिए किया था I just wanted to see how it works तो uneven होने से कोई फरक नहीं पढ़ता because anyways जो free edge है उसको में shape करने वाली हूँ and please don't come at me by saying कि आपने nail prep नहीं किया मैंने जान बूच के nail prep नहीं किया because मैं सिर्फी देखना चाती थी कि nail build होता है कि नहीं और यह nail जो मैंने बनाया इसके बाद मैंने तुरंट इसे remove कर दिया था and क्योंकि nail prep नहीं किया तो काफी इसी लिए remove भी हो गया और उसके बाद मैंने पूरे nails पे अच्छे से प्रेप किया बहुत अच्छे से प्रेप किया और फिर उसके बाद nail apply किया तो वो काफी लंबा टिक पे कया don't worry मैं पूरा process आपके साथ अगली वीडियो मैं शेर करने वाली हूँ and I will share with you each and every step in full detail right after I did this one nail इसे remove करके मैंने पूरे nails पे अच्छे से प्रेप किया like I told you and I did this design and मैंने sister के nails पे अच्छे से प्रेप किया था and turned out beautiful अगली वीडियो मैं आपके साथ इन सभी nails के टुटोरियल शेर करूंगी full detail में see you in the next video till then bye